हेलो एवरीवन, CLC के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। Myself Hanuman Jangid, team chemistry CLC Sikar. आज अपन डिस्कस करने जा रहे हैं CLC की GURUNEETi, जिसमें अपन डिस्कस करेंगे 2013 से लेके 2022 तक NEET में जो भी क्वेश्चन आए हुए उनको टॉपिक वाइज अपन डिस्कस करने जा रहे हैं। ठीक है, मैं फिजिकल केमिस्ट्री डिस्कस करूंगा आपके साथ, जिसमें सात टॉपिक में अपन ने जो है वो कंप्लीट फिजिकल केमिस्ट्री को डिवाइड कर रखा है। इसमें सबसे पहला टॉपिक मोल कंसेप्ट पे आज अपन डिस्कस करने जा रहे हैं। इसमें न केवल अपन जो है वो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करेंगे, उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या बन सकते, कौन से सब टॉपिक में से क्वेश्चन ज्यादा पूछे गए, उसमें कौन सा फॉर्मूला आपको ध्यान रखना होता है, उन सब पे भी अपन चर्चा करने वाले। आइए एक एक करके इन क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। सबसे फर्स्ट नंबर प्रॉब्लम दे रखा है, एक mixture of gases, a mixture of gases contains H2 and O2 gases in the ratio of 1 raised to 4 W by W, means mass ratio दे रखा है। What is the molar ratio of the two gas in the mixture? एक गैस मिश्रण में H2 तथा O2 gas का अनुपात 1 रेस टू 4 है। मिश्रण में इन दो सौ, इन दोनों गैसों का मोलर अनुपात क्या होगा, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है। अपन एक बात करते हैं कि एक्चुअल में मोल होता क्या है। सबसे पहले यहां पर है ना मोलर रेशियो क्या होता है। बस मैं दो वर्ड बोल रहा हूं मोल के बारे में कि मोल कैसे क्या होगा, तो देखिएगा दो वर्ड बताता हूं। सबसे फर्स्ट नंबर चीज पे अगर अपन बात करें कि मोल होता क्या, बेसिकली मैथमेटिकल वर्ड है और कुछ नहीं है। जिस टाइप से सपोज कीजिएगा ये एक पेन है, ठीक है, अगर ऐसे 12 पेन एक साथ रख दिए जाए तो उसे अपन एक दर्जन बोलेंगे, ठीक है, एक दर्जन क्वांटिटी हो गई। अगर 144 अगर पेन हो जाएंगे तो उसे अपन जो है वो वन ग्रॉस बोलना स्टार्ट कर देंगे। सिमिलर वे में अगर नंबर बढ़ता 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 अगर इतना नंबर हो जाए, अगर इतना नंबर हो जाए तो इसे क्या बोला जाएगा, वन मोल। इसी को क्या बोला जाता है, one mole. 6.02 into ten raise to the power twenty three quantity हो जाए तो उसे बोला जाता है वन मोल। और इस नंबर को एवोगेड्रो नंबर बोला जाएगा। इस नंबर को क्या बोला जाएगा, एवोगेड्रो नंबर एन ए बोला जाता है। तो वन मोल किसके इक्वल हो गया, एवोगेड्रो नंबर एन ए के इक्वल हो गया। इतनी क्वांटिटी होगी तो वन मोल होगा। अगर ये नंबर पेन के बराबर है 6.02 into ten raise to the power twenty three अगर पेन है तो मैं बोलूंगा इसका मतलब वन मोल पेन है। कितना मोल पेन है, वन मोल पेन हो जाएगा। ओके, ये बात वन मोल का बेसिक क्राइटेरिया समझ में आ गया। दूसरी डेफिनेशन अपन ऐसा बोलते हैं, दूसरी डेफिनेशन मेन बेसिक डेफिनेशन आपको यही ध्यान रखना है, ठीक है। इतना नंबर होता है तो उस क्वांटिटी को क्या बोला जाता है, वन मोल बोला जाता है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको यही याद रखना है। Okay, second number point, mole calculate करने का फॉर्मूला क्या होता है। मोल तीन तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर मास गिवन है तो given mass upon molar mass. Molar mass always gram में होता है, तो इसका मतलब गिवन मास जो होना चाहिए वो ग्राम में होना चाहिए, डिवाइड बाई मोलर मास लगा दीजिएगा। सेकंड नंबर पार्टिकल गिवन है तो given particle divide by Avogadro number लगा दीजिएगा Na। एंड थर्ड नंबर जो है गैस अगर दे रखा है तो गिवन वॉल्यूम इन लीटर कहां पे एनटीपी पर डिवाइड बाई 22.4। एनटीपी का मतलब होता है normal temperature and pressure. Normal temperature and pressure जो है वो 1 एटीएम एंड 0 डिग्री सेल्सियस ये होता है। ओके, 1 एटीएम एंड 0 डिग्री सेल्सियस होता है। ये मोल का फॉर्मूला है, ठीक है। बस आपको इतना सा पॉइंट ध्यान रखना है। इन्हीं पॉइंट का यूज करते हुए अब यहां पे अपन में क्वेश्चन में क्या डील करना है, a mixture of gases contains H2 and O2 gases in the ratio of 1 raise to 4, ये अपन से बोला हुआ है, 1 रेस टू 4 बोला हुआ है। W by W, इसका मतलब H2 और O2 के जो मोल का रेशियो होना चाहिए, सॉरी मास का ratio W of H2 upon W of O2 it is equal to 1 raise to 4 होगा। सही है। मैं यहां से ये हटा देता हूं, मोल का फॉर्मूला रहने देता हूं। आइए, W का दे रखा है, मोल का रेशियो पूछ रहा है, तो number of moles of H2 to number of moles of O2, अगर वेट गिवन है तो ये वाला फॉर्मूला लगना चाहिए, given mass means W of the H2 upon H2 का मोलर मास हो गया 2, एटॉमिक मास 1 होता है, H2 है तो मोलर मास 2 हो गया, अपॉन में अगर बात करें तो W of O2 upon इसका मोलर मास, ऑक्सीजन का एटॉमिक मास 16 होता है, O2 का 32 हो गया, इसका मतलब 32 divide by 2 into W of H2 upon W of O2, इसकी जगह पर मैं अगर 1 बाई फोर रख देता हूं तो ये आ जाएगा फोर रेस टू वन। बहुत एलिमेंट्री सा क्वेश्चन इस फॉर्मूले बेस पे बन गया four raise to one, it means third is the correct answer. क्या हो जाएगा? Third is the correct answer. कोई डाउट? आगे बात समझ में? तो आपको ध्यान क्या रखना, बेसिकली एक मोल होता क्या है, ठीक है, Na नंबर होता है मीन 6.02 into ten to the power 23 अगर कोई नंबर होता है तो उसे क्या बोला जाता है, 1 मोल बोला जाता है। क्या बोला जाता है? 1 मोल बोला जाता है। उस नंबर का नाम एवोगैड्रो नंबर है। Okay, second number point, mole के तीन ही फॉर्मूले है, ये फॉर्मूले आगे मोल के, ये तीनों फॉर्मूले जो है, जैसे ये सॉलिड लिक्विड गैस तीनों के लिए एप्लीकेबल है, ये जो है वो किसके लिए होना चाहिए, सॉलिड लिक्विड गैस। बट ये वाला जो फॉर्मूला लिखा है मैंने, ये ओनली फॉर किसके लिए होता है, ओनली फॉर गैस के लिए एप्लीकेबल है और किसी के लिए एप्लीकेबल नहीं है। ओके बात, चले आगे बात। फर्स्ट नंबर प्रॉब्लम, ये फॉर्मूला ध्यान रखें, कीवर्ड ये फॉर्मूला हो गया, वन मोल किसके इक्वल होता है, एवोगेड्रो नंबर के इक्वल होगा। चलिए सेकंड नंबर प्रॉब्लम पे बात करते हैं। ये बोल रहा है सेकंड नंबर क्वेश्चन में, if Avogadro number N A is change from 6.022 into ten raised to the power 23 per mole to 6.022 ten raised to the power 20 mole पर, पर मोल, दिस वुड चेंज। ये कह रहा है एवोगेड्रो नंबर जो है वो 23 से 20 हो जाए पावर में, तो इससे क्या परिवर्तन होगा, इससे क्या चेंज होगा। मैं यहां पे एक बात और बोलता हूं, ठीक है, तीन वर्ड होते होंगे, अभी समझा रहे हैं। एब्सोल्यूट एटॉमिक मास जो होता है, absolute atomic mass, absolute atomic mass वो ऑलवेज कांस्टेंट होता है, वो कभी चेंज नहीं होने वाला है। एब्सोल्यूट एटॉमिक मास का मतलब mass of one atom, mass of one atom, ये हमेशा कांस्टेंट है। जैसे मैंने ये बोल दिया ये एक पेन है, इसका मास क्या होगा, तो इसका मास तो फिक्स है ना, ये इस बात पे थोड़ी डिपेंड करेगा स्केल कौन सा लिया है। इसका एब्सोल्यूट मास बोल रहा हूं, किसी के रेस्पेक्ट में नहीं है, ठीक है। इसका एब्सोल्यूट मास जो होगा, निरपेक्ष द्रव्यमान जो होगा, वो हमेशा क्या रहेगा, कांस्टेंट। अगर ये 10 ग्राम का है तो 10 ग्राम ही रहेगा। अगर मैंने स्केल चेंज किया तो इसका रिलेटिव एटॉमिक मास चेंज हो सकता है, but absolute atomic mass always क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, ठीक है। अब जैसे सपोज कीजिएगा, पहले मैंने बोला इस पेन का मास 10 ग्राम है, ये लो। मैंने ये बोला कि जब 10 पेन होते होंगे, क्वांटिटी 10 होती होगी, तब जाके एक मोल बनता होगा। यस, इसका मतलब एवोगेड्रो नंबर किसके बराबर था, 10 के बराबर था। तो अगर मेरे को एक मोल का मास कैलकुलेट करना होता तो मैंने बोलता एक मोल में कितने पेन होते, 10 पेन होते, तो 10 मल्टीप्लाई बाई 10 कितना मोल, कितना ग्राम आ जाता, 100 gram. It means molar mass 100 gram था पहले। अब आपने कहा नहीं, एवोगेड्रो नंबर अब 10 नहीं है, एवोगेड्रो नंबर 8 के बराबर ये चेंज हो गया है। तो मैं बोलूंगा ठीक है, पेन का मास तो अभी भी 10 ग्राम ही है ना, तो अब एक मोल का मास किसके बराबर होगा, एक मोल का मास होगा एक पेन का मास मल्टीप्लाई बाई एक मोल में कितने पेन होते हैं, how many, how many pens in one mole, उसका मल्टीप्लाई कर दूं। तो मैंने कहा अब तो एक मोल में 8 ही पेन होते हैं, तो 10 मल्टीप्लाई बाई 80 ये किसके बराबर हो गया, 80 ग्राम। बोलो एक मोल का मास चेंज हुआ या नहीं हुआ? यस। मोलर मास जो कैलकुलेट किया जाता है ये देखिएगा, the mass of one mole of carbon, ये इसका आंसर हो जाएगा। जब मोलर मास कैलकुलेट करना होता है तो वो ऐसे लिखा जाता है, molar mass it is equal to mass of one atom multiply by number of atoms in one mole.
और वन मोल में कितने पार्टिकल होंगे, एवोगेड्रो नंबर। जब यही चेंज हो गया तो बोलो मोलर मास चेंज होगा या नहीं होगा? यस चेंज होगा। चेंज कौन नहीं होता है, एक एटम का मास कभी भी चेंज नहीं होता है, ठीक है। तो मोल जो मैंने अभी समझाया था ना, वन मोल का मतलब क्या होता है, एवोगेड्रो नंबर। अगर एवोगेड्रो नंबर ही चेंज हो गया तो फिर मोलर मास चेंज होना है। ओके बात ये हो गया मोलर मास से रिलेटेड। तो इसका मतलब अगर आपने एवोगेड्रो नंबर चेंज किया है तो बेसिकली चेंज कौन होने वाला है, बेसिकली चेंज होने वाला है क्या, नंबर, मोलर मास, ठीक है। तो लिखा हुआ है first option the mass of one mole of carbon, it means molar mass क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। आगे बात करें, चलिए थर्ड नंबर क्वेश्चन। ये क्वेश्चन की फ्रेमिंग बहुत होती है, which one of the following has maximum number of atoms. NEET 2020 में आया हुआ क्वेश्चन है। आपको मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम्स चाहिए, ठीक है। तो दो तीन तरीके से क्वेश्चन फ्रेमिंग हो सकता है एटम के लिए अगर बात करें तो। आप क्या कीजिएगा, एक तो ये केस हो सकता है नंबर ऑफ एटम मैक्सिमम चाहिए, इसका मतलब नंबर ऑफ मोल्स ज्यादा होने चाहिए। अगर नंबर ऑफ मोल्स ज्यादा होंगे एटम के, number of moles of atom अगर ज्यादा होंगे तो उस कंडीशन में एटम्स भी ज्यादा होने चाहिए। अगर number of moles of atom, atom के अगर मैंने मोल कैलकुलेट किए, अगर वो ज्यादा है तो एटम्स भी क्या होंगे, ज्यादा होंगे। दो तीन तरीकों से क्वेश्चन बन सकता है। सेम एलिमेंट की बात करें, किसके लिए बात करें, सेम एलिमेंट की। तो जब सेम एलिमेंट की बात करेगा तो उस समय मास डिफरेंट होगा, तो डिफरेंट मास होगा तो उस कंडीशन में नंबर ऑफ मैक्सिमम नंबर जो आना चाहिए एटम का, वो तब आएगा जब मास मैक्सिमम हो। मास क्या हो, मैक्सिमम। मैंने कहा कैसे पता चला, मोल का फॉर्मूला अभी लिखा था आपने, given mass upon molar mass, ये लीजिएगा। ये तो आप कह रहे हो सबके लिए सेम है क्योंकि सेम एलिमेंट ले लिया। अगर आपने मास चेंज किया है तो जिसका मास ज्यादा होगा उसका मोल ज्यादा होगा, जिसका मोल ज्यादा होगा उसका एटम भी ज्यादा होगा। तो मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम उसके होंगे जिसका मैक्सिमम मास होगा। ओके है, चलिए सेकेंड नंबर पॉइंट पे बात करते हैं। अगर डिफरेंट एलिमेंट हो गया और उनके मास क्या दे रखे है, सेम दे रखे है। अगर मास सेम दे रखा है, ये वाली अगर क्वांटिटी सेम है तो जिसका मोलर मास ज्यादा होगा उसका नंबर ऑफ मोल कम, तो जिसका मोलर मास ज्यादा उसका नंबर ऑफ मोल क्या कम, और जिसका नंबर ऑफ मोल कम होगा उसका नंबर ऑफ एटम्स भी कम हो जाएगा। ओके बात, चलिए थर्ड नंबर पे, अगर by chance different mass of different element दे रखा हो डिफरेंट मास ऑफ, अगर डिफरेंट एलिमेंट अगर आपको दे रखा हो उस कंडीशन में क्या होगा, आपको मोल कैलकुलेट करना पड़ेगा given mass upon molar mass से, और ये जिसके लिए ज्यादा आएगा उसका मोल ज्यादा, और जिसका मोल ज्यादा उसका एटम भी ज्यादा होगा, जिसका मोल ज्यादा होगा उसका एटम भी ज्यादा होगा। मेरी बात समझ में आ गई आपको? ये तीन कंसेप्ट पे ही क्वेश्चन बन सकता है, इसके अलावा चौथा कंसेप्ट नहीं है अपने पास। ठीक है, एटम पूछेगा तो पहले मॉलिक्यूल पूछ सकता है जो अगला क्वेश्चन होगा। ठीक है, मॉलिक्यूल कैलकुलेट करके और एटोमिसिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो नंबर ऑफ एटम आ जाएगा। एटम के फॉर्मेट में गिवन है तो ये तीन फॉर्मेट बन सकते हैं। अब देखिएगा क्वेश्चन को, which one of the following has maximum number of the atoms. सबके मास सेम दे रखे हैं, 1 ग्राम 1 ग्राम 1 ग्राम 1 ग्राम, ये लीजिएगा सेम मास आ गया, तो जिसका मोलर मास ज्यादा उसका नंबर ऑफ मोल कम। अपन से पूछा है मैक्सिमम, इसका मतलब मोलर मास होना चाहिए मिनिमम, तब मैक्सिमम नंबर ऑफ मोल्स आएगा। मिनिमम मोलर मास इसका 16, इसका 7, इसका 108, इसका 24, आंसर क्या हो गया सेकंड। आया समझ में? ये अप्रोच होती है एग्जाम की। कहां कैलकुलेशन करवा रहे हो, सीधा अपन को ये पता होना चाहिए जिसका मोलर मास मिनिमम होगा उसका नंबर ऑफ मोल्स ज्यादा होगा, और जिसका नंबर ऑफ मोल्स ज्यादा है उसका एटम भी ज्यादा होगा। ओके, आगे बात करें, ये थर्ड नंबर क्वेश्चन था। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 पे। आइए, the number of water molecule is maximum in, जल अणुओं की अधिकतम संख्या किसमें है? क्वेश्चन अपन से ये पूछा गया। आइए, 1.8 ग्राम ऑफ वाटर, अब नंबर ऑफ वाटर मॉलिक्यूल पूछ रहा है तो अपन को एक काम कीजिएगा, नंबर ऑफ मोल्स कैलकुलेट कर लीजिएगा। आपने कहा नंबर ऑफ मोल्स कैसे कैलकुलेट करें? नंबर ऑफ मोल्स कैलकुलेट करने का अभी आपको फॉर्मूला बताया था, given mass divide by Avogadro number, sorry given mass divide by molar mass, given particle divide by Avogadro number, और अगर गैस गिवन है उस कंडीशन में volume of the gas at NTP divide by 22.4, volume litre में होना चाहिए। ओके, आइए, 1.8 ग्राम वाटर है तो 1.8 डिवाइड बाई 18, 1 मोल आ गया, ये लीजिए। सेकेंड नंबर 18 ग्राम वाटर है, 18 डिवाइड बाई 18, 1 मोल आ गया, सॉरी ये 0.1 मोल आएगा। थर्ड ऑप्शन में 18 मोल दे रखा है। फोर्थ ऑप्शन में 18 मॉलिक्यूल है तो नंबर से डिवाइड कर दिया है, ये लीजिएगा, रफली आइडिया में 6 ले लीजिएगा, 3 into ten is the power minus twenty three mole. अब ये तो वाटर के मोल आए, आपने कहा सर हमें तो अणु चाहिए, हमें तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल चाहिए, मल्टीप्लाई बाई एनए कर दो, जिसका मोल ज्यादा होगा उसका नंबर ऑफ मॉलिक्यूल भी ज्यादा होगा। तो बताइएगा नंबर ऑफ मोल मैक्सिमम किसका है? थर्ड वाले ऑप्शन में, तो इसका मतलब थर्ड वाले ऑप्शन में वाटर के मॉलिक्यूल क्या होंगे, मैक्सिमम होंगे, तो third is the correct answer. Okay, देखिएगा सेम क्वेश्चन का पैटर्न है। किस स्थिति में जल के अधिकतम अणु, in which case is number of molecules of water maximum. तो हम कहते हैं कि क्वेश्चन रिपीट होता है, क्यों करने चाहिए होते हैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन, ये देख लीजिएगा। ये 18 में क्वेश्चन आया था इस, ठीक है, इससे पहले वाला जो क्वेश्चन था ये 15 में आया था। अगर आपने 15 का क्वेश्चन किया है तो वापस 18 में रिपीट हुआ, तो कहीं कहीं अगर एक बार उसका आपने कंसेप्ट समझा है तो वापस देखो क्वेश्चन को रिपीट करवाया एग्जामिनर ने। इसलिए हम फोकस करते हैं कि क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के आपको करने चाहिए होते हैं। Okay, in which case is number of molecules of water maximum, water के मैक्सिमम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल क्या होंगे? 18 ml of water, 0.18 gram of the water, 0.00224 litre of water vapour at 1 atm 273 kelvin, 10 raised to the power minus 3 mole of the water. ठीक है, ये GURUNEETi जो है, जो अपन ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं, ये उन लोगों के लिए बहुत बेनिफिट हो सकती है, बेनिफिशियल हो सकती है जो लोग 400 प्लस नंबर पे खड़े हैं और 600 से कम है। तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करोगे तो आपको एक जस्ट आइडिया हो जाएगा, कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाएगा आपका। ठीक है, एग्जाम में आज तक ऐसे क्वेश्चन आए हैं तो आगे भी पॉसिबिलिटी यही है कि इसी टाइप के क्वेश्चन बनेंगे। तो अगर आप ये कंसेप्ट भी तैयार करते हो तो इससे मिला जुला अगर कोई कंसेप्ट आता है तो वहाँ एग्जाम में आप उसे अच्छे से डील कर पाओगे। ओके, फर्स्ट नंबर पॉइंट में 18 ml ऑफ वाटर है, तो आपने कहा 18 ml वॉल्यूम दे रखा है तो डिवाइड बाई ml में दे रखा है, ये कर देंगे, ये हो गया गलत। अरे मैंने क्या बोला था, गिवन वॉल्यूम डिवाइड बाई 22.4 तभी अप्लाई करोगे जब गैस होगा। इसने बोला है वाटर है, water is the not gas, water vapour is the gas. 18 ml water है, वेपर नहीं है। ठीक है, अगर 18 ml वाटर है तो अब इस केस में सुनो क्या करना है। वाटर की जो डेंसिटी होती है वो कुछ भी गिवन नहीं होती है, उस समय 1 ग्राम पर ml मानते हैं। डेंसिटी 1 ग्राम पर ml है, इसका मतलब वॉल्यूम ml में और मास ग्राम में सेम होगा। मास किसमें, ग्राम में, और वॉल्यूम किसमें, ml में सेम होगा। अगर ऐसा है तो इसका मतलब मैं ऐसा बोल दूँ 18 ग्राम हो गया। मोल कैलकुलेट कर लो, 18 divide by 18 number of moles, it is equal to 1 mole. ये लो। चलिए सेकंड ऑप्शन में 0.18 divide by 18, it is equal to 0.01 mole. Third number 0.00224 litre water vapour, NTP की कंडीशन और दे रखी है, ten raise to the power minus three mole and fourth number ten raise to the power minus three mole आपको दे ही रखा है। अब चेक कर लीजिएगा, जिस केस में नंबर ऑफ मोल्स अगर ज्यादा है उस केस में वाटर के मॉलिक्यूल भी क्या होंगे, मैक्सिमम होंगे, तो सबसे फर्स्ट ऑप्शन में आए। अब आप लोग गलती क्या कर देते हो, 18 एमएल देखते हो ना, जैसे 18 एमएल, आपको लगता है अच्छा वॉल्यूम गिवन है, तो वॉल्यूम जब गिवन होता है तो गिवन वॉल्यूम डिवाइड बाई 22.4 या 22,400 होना चाहिए अगर वॉल्यूम एमएल में गिवन है, और वहीं पे अपन से गलती हो जाती है। ठीक है, ये गलती नहीं करनी। पहले मैं बहुत क्लियर सी बात बोल देता हूँ, वाटर वेपर मींस गैस के लिए एप्लीकेबल है, और वो भी कहां पे, एनटीपी पर। याद रखना, याद रखना, याद रखना। ओके, चले आगे, नेक्स्ट देखिएगा 6 नंबर, ये लीजिए, बहुत एलिमेंट्री सा क्वेश्चन है। Suppose the elements X and Y combine to form two compounds XY2 and X3Y2. When 0.1 mole of XY2 weight 10 gram and 0.05 mole of X3Y2 weight 9 gram, the atomic weight of X and Y. मान लीजिएगा दो तत्व है X और Y, मिलकर दो यौगिक XY2 एवं X3Y2 देते हैं। 0.1 मोल XY2 का जो वेट दे रखा है वो 10 ग्राम है और 0.05 मोल X3Y2 का जो वेट दे रखा है वो 9 ग्राम है। तो बोला है X और Y के परमाणु भार क्या होने चाहिए, क्वेश्चन ये पूछा है। ठीक है, सुनिएगा, अपन को करना कुछ नहीं है। अपन को बोला है कि इसका भार इतना है, तो मोल का फॉर्मूला क्या होता है, मोल का फॉर्मूला भी लिखा था, given mass divide by molar mass, ये फॉर्मूला अप्लाई करना है आपको। एक्स वाई टू का मोलर मास क्या होगा, X plus two Y, atomic mass X का X मान लेते हैं, Y का Y मान लेते हैं। एक्स थ्री वाई टू का क्या हो जाएगा, three X plus two Y, लगाओ अप्लाई करो। पहले वाले में मोल दे रखे है पॉइंट वन, वेट दे रखा है ten upon X plus two Y, तो X plus two Y it is equal to hundred. ठीक है, सेकेंड नंबर इक्वेशन बन जाएगा पॉइंट जीरो फाइव मोल है, कितना ग्राम दे रखा है नाइन ग्राम, और यह आ जाएगा three x plus two Y, तो three x plus two Y it is equal to one eighty. ये दो इक्वेशन बन गई। अब इक्वेशन नंबर टू में से इक्वेशन नंबर फर्स्ट माइनस कर दीजिएगा, ये टू एक्स इक्वल टू एटी आएगा, तो एक्स इक्वल टू किसके बराबर आ गया फोर्टी, इसका मतलब fourth is the correct answer. ठीक है, ये सिस्टमेटिक तरीका हो गया। ठीक है, सिस्टमेटिक तरीके से ही चले। मैं देखो बहुत शॉर्ट मेथड भी बता सकते हैं। अब मैं सीधा ये बोल देता एक्स वाई टू के पॉइंट वन मोल का वेट टेन ग्राम दे रखा, तो एक का कितना हो गया हंड्रेड, तो यहां से भी तो एक का हंड्रेड ही आया है। ठीक है, अब यहां से एक का हंड्रेड आया, यहाँ पे जो है वो three x plus two by one eighty आया, Hit and trial method apply कर दीजिएगा, यहाँ 60 अप्लाई करें तो यहाँ 60 आएगा, प्लस टू टाइम्स 40 आएगा तो कितना हो जाएगा, 140 हो जाएगा, लाना कितना 100, तो पहला ऑप्शन होगा नहीं। ऐसे भी चेक कर सकते हैं, बट आप सिस्टमेटिक चले कि एग्जाम में आपको एक चैप्टर या एक पार्ट या फिर एक सब्जेक्ट कवर नहीं करना होता है, वहां पे आपको तीन सब्जेक्ट कवर करने होते हैं, ठीक है। तो वहां पे आप स्पेशल मेथड के थ्रू जा पाए नहीं जा पाए, आपको याद हो नहीं हो, कोई गारंटी नहीं है, बट सिस्टमेटिक तरीका होगा जो आपको पता है कि यहां से हमने क्वेश्चन सोल्व किया था, ये मेथड होता है, वो आप इजीली अप्लाई कर पाएंगे। ओके, नेक्स्ट देखते हैं सेवन नंबर क्वेश्चन पे आइएगा। NEET 2019 का क्वेश्चन, यहां से पैटर्न चेंज हुआ, यहां से टॉपिक चेंज हुआ है, ठीक है। फर्स्ट नंबर का जो क्वेश्चन चला था, मोल क्या होता है, स्टार्टिंग के दो question, basic definition of mole, mole calculate करने के फॉर्मूले क्या होते हैं, ठीक है। जिसका नंबर ऑफ मोल ज्यादा होगा उसका नंबर ऑफ एटम ज्यादा होगा, जिसका नंबर ऑफ मोल ज्यादा होगा उसका नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स भी क्या होगा, ज्यादा होगा। तीन क्वेश्चन अगले उन पैटर्न पे चले थे, ठीक है। यहां से अपन ने पैटर्न चेंज हुआ है क्वेश्चन का, यहां पे क्वेश्चन पूछ रहा है स्टोक्योमेट्री, ठीक है, problem related to chemical reaction. सुनिएगा, जब भी problem related to chemical reaction आए तो मैं बस एक अप्रोच बता देता हूं, क्वेश्चन डील कैसे करना है, क्या तरीके होंगे, कितने टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं, उन पे एक एक करके चर्चा करते हैं। आइए, सबसे फर्स्ट नंबर चीज, अगर आपसे केमिकल रिएक्शन से रिलेटेड अगर कोई प्रॉब्लम पूछा जा रहा है तो सबसे पहले रिएक्शन को बैलेंस करके लिखें। ये लीजिएगा, ये मैं बैलेंस रिएक्शन लिख देता हूं, जैसे ये लिख दिया two times H two plus O two convert two times H two, ये एक बैलेंस रिएक्शन। इस बैलेंस रिएक्शन में जो ये लिखे हुए होते हैं टू, इसका कोफिशिएंट वन और ये टू, ये जो होते हैं इनको बोला जाता है स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट। इनको क्या बोला जाता है, स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट। बैलेंस रिएक्शन में रिएक्टेंट और प्रोडक्ट का जो कोफिशिएंट होता है उसी को क्या बोला जाता है, स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट। रिएक्शन हमेशा मोल्स के अकॉर्डिंग होगी, नॉट मास. मास के अकॉर्डिंग रिएक्शन नहीं होती। इसका यह मतलब है कि इसका दो मोल इसके O2 के एक मोल के साथ रिएक्ट करेगा और H2 का कितना मोल बनाएगा, दो मोल बनाएगा। कितना मोल बनाएगा, दो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि दो ग्राम हाइड्रोजन एक ग्राम ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगा और दो ग्राम वाटर बनाएगा। लॉ ऑफ मास कंजर्वेशन भी तो वैलिड होना चाहिए। तो ये तभी वैलिड होगा जब मोल के अकॉर्डिंग बात होगी। इसका दो मोल इसका एक मोल के साथ रिएक्ट करे और कितना मोल बना ले, अगर दो मोल अगर H2O बना लेता है, इसी को बोला जाता है, इसी को बोला जाएगा क्या, रिएक्शन कंप्लीट होना according to stoichiometry, according to number of moles, not mass. Mass के अकॉर्डिंग नहीं, किसके अकॉर्डिंग होना चाहिए, मोल्स के अकॉर्डिंग। ओके, सेकंड नंबर, कोई जरूरी नहीं है ये मोल ही हो, ये मोल हो सकता है टू वन टू, मोल और वॉल्यूम एक ही होता है अकॉर्डिंग टू गेलुसाक लॉ। गेलुसाक ये कहता है कि गैसेस जो होती है वो वॉल्यूम के सिंपल रेशियो में रिएक्ट करता है।
गेलुसाक ये बोलता है कि गैसेस जो होती है वो वॉल्यूम के सिंपल रेशियो में रिएक्ट करता है। कंडीशन यही है, सारे वॉल्यूम का जो मेजरमेंट है वो सेम टेम्परेचर और प्रेशर पे हो। तो ये वॉल्यूम भी हो सकता है, इसका टू वॉल्यूम, इसका वन वॉल्यूम और इसका कितना टू वॉल्यूम, ये लीजिए। एक तो ये कंसेप्ट हो गया। स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट क्या होता है समझ में आ गया। स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट किसको रिप्रेजेंट करेगा, या तो मोल को रिप्रेजेंट करेगा या वॉल्यूम को। अगली बात सुनो, अगर आपने कोई रिएक्शन लिखा, ये रिएक्टेंट कन्वर्ट हो रहा है प्रोडक्ट में, इसका N1 लिख दिया या ये ठीक है M लिख दिया या M1 लिख दिया, इसका स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट M2 है। अगर ये रिएक्शन बैलेंस है तो रिएक्टेंट कंज्यूम होता जाएगा, प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होगा। तो मैं ऐसा बोलूंगा, number of moles of reactant reacted upon its stoichiometric coefficient M1, ये किसके इक्वल होगा, number of moles of product produce upon its stoichiometric coefficient क्या M2, ये बराबर होगा। ये अप्लाई करना है, हर जगह फिट बैठने वाला है। ये अगर आप अप्लाई करोगे हर जगह फिट बैठने वाला है, हर क्वेश्चन में इसकी सिग्निफिकेंस से क्वेश्चन हो जाएंगे। ठीक है, तो मेन काम का एक फॉर्मूला ये हो गया। स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट होता क्या है, किसी भी बैलेंस केमिकल रिएक्शन में रिएक्टेंट और प्रोडक्ट का जो स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट होता है उन्हीं को क्या बोला जाता है, स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट। जो कोफिशिएंट होगा उसी को क्या बोला जाता है, स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट। किसको रिप्रेजेंट करेगा, या तो मोल को रिप्रेजेंट करेगा या वॉल्यूम को। रिएक्टेंट का reactant mole divide by stoichiometric coefficient, it is equal to produce mole of the product divide by stoichiometric coefficient. ये बराबर होना चाहिए, ये अप्लाई करना है। ओके, मैं जैसे एक एग्जांपल लेके बताता हूं आपको, एक एग्जांपल लेके बताते हैं। आपने लिखा जैसे ये लो, ये बैलेंस रिएक्शन हो गई। ठीक है, आप इसको रिएक्शन को बैलेंस करके नहीं लिखना चाहते हो तो आप ऐसे लिख सकते हो। ये सोडियम बाइकार्बोनेट का हीटिंग इफेक्ट है, ये बैलेंस रिएक्शन। आप ऐसे पूछ रहे हो मेरे को, volume of CO2 produce at NTP by heating of by heating of 16.8 gram of sodium bicarbonate, ये क्वेश्चन बन गया। ये लीजिएगा, आप क्या करोगे, आपने कहा रिएक्शन बैलेंस है, ठीक है, number of moles of sodium bicarbonate divide by stoichiometric coefficient 2 equal to number of moles of CO2 divide by 1, तो CO2 का मोल इसके बराबर आ जाएगा। ठीक है, तो पहले मोल तो कैलकुलेट करो, उसके बाद आगे देखेंगे। ठीक है, तो CO2 का जो मोल आएगा, अगर आपको वॉल्यूम चाहिए तो आप चाहो तो इसे यहीं पे कन्वर्ट कर दो। CO2 का मोल जो आएगा वो ये आएगा, volume of CO2 divide by 22.4, it is equal to 1/2 रहना ही चाहिए। सोडियम बाइकार्बोनेट का मोल कैलकुलेट करना है। सोडियम बाइकार्बोनेट का क्या दे रखा है, मास दे रखा है, कितना दिया हुआ है 16.8, अपॉन इसका मोलर मास कितना होता है 84, ये किसके बराबर आ गया 0.2, ये किसके बराबर आएगा volume of CO2 it is equal to 22.4 multiply by 0.1, 2.24 litre के बराबर आएगा। इसके बराबर आएगा 2.24 लीटर के बराबर आएगा CO2 का वॉल्यूम। CO2 का जो वॉल्यूम आना चाहिए वो 2.24 लीटर के इक्वल आएगा। मेरी बात समझ में आई है आपको? अप्लाई करना है या जो डेटा दिया होगा मोल एग्जैक्टली नहीं दे रखा होगा, आपको अप्लाई करना आना चाहिए। ओके, ये तब बात है जब ओनली फॉर सिंगल रिएक्टेंट दे रखा हो या फिर इंफॉर्मेशन ऑफ वन गिवन, एक ही इंफॉर्मेशन गिवन हो तब ये कंसेप्ट लगेगा। ठीक है, जब एक रिएक्टेंट की इंफॉर्मेशन गिवन हो या फिर एक ही रिएक्टेंट दे रखा हो तो सीधा ये कंसेप्ट लगा लो, कोई माथापच्ची करने की जरूरत नहीं, आंसर आ जाएगा। ओके, आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को देखते हैं। अब ये कह रहा है the number of moles of hydrogen molecule required to produce 20 mole of ammonia. Haber process की रिएक्शन ये है N2 plus 3H2, balance reaction लिखनी है, कन्वर्ट 2 टाइम्स अमोनिया। अमोनिया और H2 के बारे में रिलेशन पूछा, number of moles of H2 divide by 3। मैंने कहा H2 एक की इंफॉर्मेशन पूछ रहा है, अमोनिया की गिवन है, number of moles of ammonia divide by 2, number of moles of H2 it is equal to 3 by 2 number of moles of ammonia, 3 by 2 ammonia के मोल कितने बोलो 20, कितने मोल H2 की रिक्वायर्ड है 30 मोल। जो मैंने कंसेप्ट बोला है वही अप्लाई किया और आंसर आ गया 30 मोल। मेरी बात आपको समझ में आ गई होगी। ओके, बात आगे करें, चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अब सुनो, अगले क्वेश्चन पे आ रहे हैं उससे जस्ट पहले मैंने अभी बोला कि ये जो कंसेप्ट है लगेगा वही हर जगह, stoichiometric number of moles of reactant reacted divide by stoichiometric coefficient equal to produce mole of the product divide by stoichiometric coefficient. अब दिक्कत क्या है, अगर बाई चांस आपको दो रिएक्टेंट दे रखे, एक ज्यादा दे रखा है एक कम दे रखा है, तो कम वाला रिएक्टेड हो जाएगा, ज्यादा वाला पूरा रिएक्टेड नहीं होगा। उस केस में इसका क्या मतलब हुआ, जब ऑल रिएक्टेंट की इंफॉर्मेशन गिवन हो, उस कंडीशन में कंसेप्ट लगता है किसका? लिमिटिंग रिएजेंट का। किसका कंसेप्ट लगेगा? लिमिटिंग रिएजेंट। लिमिटिंग रिएजेंट क्या होता है, कब लगाना है? मैं कह रहा हूं जब सारे रिएक्टेंट की इंफॉर्मेशन गिवन हो तब किसका कंसेप्ट लगाओगे? लिमिटिंग रिएजेंट का। क्या होता है लिमिटिंग रिएजेंट? जिसके लिए number of moles upon stoichiometric coefficient minimum हो, number of moles divide by stoichiometric coefficient जिसके लिए मिनिमम, वही कौन होगा? लिमिटिंग रिएजेंट। लिमिटिंग रिएजेंट जो होगा वो कंप्लीटली कंज्यूम हो जाएगा। ये लो। अब अगर आपको रिएक्शन का कंपोजिशन आइडेंटिफाई करना है, सुन लो, सुन लीजिएगा ढंग से। अगर अब आपको रिएक्शन का कंपोजिशन कैलकुलेट करना है तो with the help of limiting reagent calculate करोगे। किसकी हेल्प से कैलकुलेट करोगे? लिमिटिंग रिएजेंट की हेल्प से कैलकुलेट करना है। आइए वापस इस क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक है। चलिएगा, इससे पहले जैसे ये क्वेश्चन बता दिया मैंने, two H two plus O two है, गिवन है टू एच टू। मेरे को बोला कि इसके छह मोल है, इसके चार मोल है, बोला एच टू ओ कितना बनेगा, ये अपन से क्वेश्चन। दो रिएक्टेंट है, दोनों की इंफॉर्मेशन गिवन है, इसका मतलब ऑल रिएक्टेंट की इंफॉर्मेशन गिवन है, कंसेप्ट ऑफ लिमिटिंग रिएजेंट लगेगा। आओ कैसे कैलकुलेट करें, ऐसे देख लिया करो, six divide by two three, four divide by one four, three, इसका मतलब लिमिटिंग रिएजेंट ये होगा। अगर लिमिटिंग रिएजेंट वो ये हुआ, इसका मतलब ये कंप्लीटली कंज्यूम होगा, यस कंप्लीटली कंज्यूम होगा। अगर कंप्लीटली कंज्यूम हुआ तो number of moles of H two upon two equal to number of moles of H two divide by two. तो H2O का मोल उतना ही प्रोड्यूस होगा जितना H2 का कंज्यूम होगा। इसका मतलब सिक्स मोल H2O क्या होने वाला है, प्रोड्यूस होने वाला। कितना मोल प्रोड्यूस होगा? सिक्स मोल H2O produce होने वाला है। मेरी बात आपको समझ में आ गई होगी। ओके, सिक्स मोल क्या प्रोड्यूस होने वाला है? H2O produce होने वाला है। आइए इस क्वेश्चन को देखते हैं वापस। When 22.4 liter of H2 gas is mixed with 11.2 liter of Cl2 gas, each at STP, STP NTP मोल में एक ही कंसीडर करते हैं वैसे। The moles of HCl gas form is equal to, जब 22.4 लीटर हाइड्रोजन गैस को 11.2 लीटर Cl2 gas के साथ STP पर मिश्रित किया जाता है तो HCl gas के कितने मोल बनेंगे, क्वेश्चन ये पूछा है। आइए, H2 है प्लस Cl2 है, कन्वर्ट हो गया टू टाइम्स HCl। क्या वॉल्यूम गिवन है? 22.4, इसका 11.2 लीटर। मैंने अभी क्या बोला था, stoichiometric coefficient volume and mole दोनों को रिप्रेजेंट करता है, वॉल्यूम को मोल में कन्वर्ट नहीं करना है, ठीक है। इसको लिमिटिंग रिएजेंट का कंसेप्ट लगाया, 22.4 डिवाइड बाय 1 22.4, 11.2 divide by 1 11.2, Cl2 is the limiting reagent.
Cl2 क्या हो गया? लिमिटिंग रिएजेंट हो गया। ओके, अगर Cl2 limiting reagent है तो अब सुनो आगे बात को, इसकी हेल्प से कंपोजिशन कैलकुलेट करेंगे। Cl2 का reacted mole divide by one equal to HCl का मोल डिवाइड बाई टू, ठीक है। Cl2 का मोल कितना है? 11.2 divide by 22.4 equal to HCl का मोल डिवाइड बाई टू। तो HCl का मोल किसके बराबर आ गया बोलो? वन के बराबर। तो HCl का कितना मोल प्रोड्यूस हुआ? वन मोल प्रोड्यूस हो गया। It means answer क्या हो जाएगा? First is the correct answer. Okay है, ये इसका आंसर बन जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं। Question number nine, same question का पैटर्न है। One gram of magnesium is burnt with 0.56 gram oxygen. दो रिएक्टेंट है, दोनों की इंफॉर्मेशन गिवन है। Which reactant is left in excess and how much. दो, एक तो लिमिटिंग रिएजेंट हो जाएगा, उसके अलावा जो होगा वो बचेगा। बच रहा है तो कितना बच रहा है ये क्वेश्चन पूछ रहा है। आइए रिएक्शन लिखो सबसे पहले। मैग्नीशियम प्लस O2 convert हुआ मैग्नीशियम ऑक्साइड, येलो येलो, ये बन जाएगा। आप सुनो बात को, वन ग्राम मैग्नीशियम दे रखा है, मोल में कन्वर्ट करना पड़ेगा, यस करना पड़ेगा। वन अपॉइंट ट्वेंटी फोर और zero point five six divide by thirty two, ये लो। अगर आपको हल्का भी आइडिया है तो वन अपॉइंट ट्वेंटी फोर जो होगा वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट zero point zero four के बराबर होगा और ये पॉइंट जीरो टू होगा नहीं। उसका रीजन, अगर ऊपर पॉइंट सिक्स फोर होता तब जाके पॉइंट जीरो टू होता, ये पॉइंट जीरो फोर है, ये पॉइंट जीरो टू है, पॉइंट जीरो टू से थोड़ा कम है। अब सुनो, अपन को लिमिटिंग रिएजेंट के लिए क्या करना पड़ता, डिवाइड बाई टू। तो मैंने कहा इसको डिवाइड बाई टू किया तो ये तो बन गया पॉइंट जीरो टू, और इसको डिवाइड बाई वन किया तो ये पॉइंट जीरो टू। अब आपको पता है ये पॉइंट जीरो टू था नहीं, इसका मतलब ये वाली वैल्यू जो है वो इससे कम है। ये वाली जो वैल्यू है ऑक्सीजन के लिए वो किससे कम है, मैग्नीशियम से, जिसके लिए वैल्यू कम वो लिमिटिंग रिएजेंट। वापस सुन लो, one by twenty four point zero four से ज्यादा होता है, point five six divide by thirty two point zero two से कम होता है। ये वैल्यू ज्यादा है, ये वैल्यू कम है, तो इसका मतलब ये वाली वैल्यू पॉइंट जीरो टू से भी कम आएगा, ये वाली वैल्यू पॉइंट जीरो टू से भी ज्यादा आएगा। तो बताइएगा number of moles divide by stoichiometric coefficient किसके लिए मिनिमम आया, ऑक्सीजन के लिए। It means oxygen is the limiting reagent, और जैसे ही ऑक्सीजन लिमिटिंग रिएजेंट हुआ ये दोनों ऑप्शन तो कट हो गए। चलो मैग्नीशियम का कितना मोल रिएक्ट हुआ होगा, रिएक्टेड मोल की बात कर रहा हूं, डिवाइड बाई टू। तो मैग्नीशियम का मोल रिएक्टेड हुआ equal to two times number of moles of O2। कितना मास रिएक्ट हुआ मैग्नीशियम का, 24 का मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, 0.84 ग्राम रिएक्टेड हो गया। अगर 0.84 ग्राम रिएक्ट हो गया, इसका मतलब बचा कितना? 0.16 ग्राम। ये लीजिएगा, first is the correct answer. Same pattern के क्वेश्चन है, इसलिए कहते हैं बार बार प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पे फोकस करें। इससे पहले वाला क्वेश्चन अगर आपसे हो गया, इसका मतलब सेम पैटर्न का ही तो क्वेश्चन आ गया, बताओ। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। 2.3 ग्राम फॉर्मिक एसिड है, 4.5 ग्राम ऑक्जेलिक एसिड है, इसके मिक्सचर को बोला है सांद्र H2SO4 के साथ अभिकृत किया जाता है, उत्सर्जित गैसीय मिश्रण को KOH की पट्टियों से गुजारा जाता है, एसटीपी पर शेष उत्पाद का द्रव्यमान होगा। A mixture of 2.3 gram formic acid and 4.5 gram of oxalic acid is treated with concentrate of H2SO4. The evolved gaseous mixture is passed through KOH pellet. Weight of the remaining product at STP will be. अब जब तक रिएक्शन पता नहीं होगी तब तक सबसे बड़ी दिक्कत है। स्टोकियोमेट्री में अगर आपको रिएक्शन पता नहीं है तो इसका मतलब आप क्वेश्चन के अंदर उलझ चुके हो, अब वो क्वेश्चन नहीं कर पाओगे। H2O2 देता है तो आपको पता है नाइन्थ क्लास से पढ़ते हुए आ रहे हो, H2O जाएगा, मैग्नीशियम का रिबन को जलाया जाता है ऑक्सीजन के साथ, मैग्नीशियम का ऑक्साइड बन जाएगा, ये तो सर हमें याद है, इनमें कोई माता पची नहीं। ये कहां से पूछ लिया मूल में, इसका मतलब मूल में कुछ भी पूछ सकता है क्या? नहीं, ऐसा नहीं। ये रिएक्शन कहीं ना कहीं एनसीईआरटी में दे रखी है, ये रिएक्शन दे रखी है पी ब्लॉक के 14 ग्रुप के अंदर एनसीईआरटी में ही, ठीक है। Oxide of carbon, carbon monoxide and carbon dioxide बनाने के मेथड में एक वर्ड लिखा है concentrate H2SO4, it is the dehydrating agent. ये डिहाइड्रेटिंग एजेंट होता है, वाटर बाहर निकालेगा किससे? फॉर्मिक एसिड से। ये लो फॉर्मिक एसिड, कंसंट्रेट H2SO4 लिया, ये ले लो, वाटर बाहर निकालना, ये लो OH और ये H, CO gas बनेगा प्लस वाटर लिक्विड बनेगा, वो तो एब्जॉर्ब भी हो गया। अच्छा, अब आपके दिमाग में आया कि sir oxalic acid, oxalic acid ये होता है, वाटर बाहर जाएगा, ये लो, एक बचा CO gas, एक बच गया CO2 gas. अब सुनो, अब अपन को तो इतना पता चल गया ना, इसके वन मोल से इसका वन मोल बनेगा, इसके वन मोल से इसका वन मोल बनेगा, इसका वन मोल बनेगा। कितना मोल दे रखा है? 2.3 ग्राम फॉर्मिक एसिड है, फॉर्मिक एसिड का मोलर मास होता है 46, it is the 0.05, इसका मतलब ये 0.05 मोल बनेगा, ये लो, ओके है। ऑक्जेलिक एसिड का मोलर मास होता है 94.5 ग्राम दे रखा है, तो मोल आ गया 4.5 divide by 90, it is the 0.05, ये भी तो ये भी 0.05 बनेगा, ये भी 0.05 बनेगा, ठीक है।
गैस का मिक्सचर कौन हो गया? सीओ और सीओ और CO2। आपको ये पता होना चाहिए KOH जो है वो किसको एब्जॉर्ब करता है, it is the absorb CO2। किसको एब्जॉर्ब करेगा? CO2। अच्छा, CO2 को एब्जॉर्ब क्यों करता है? CO2 acidic है, KOH कैसा है? बेस से, तो एसिड और बेस रिएक्शन करेगा तो सॉल्ट प्लस वाटर बनाएगा, यहाँ सॉल्ट बनने वाला है, K2CO3 plus water बन जाएगा, इसलिए एब्जॉर्ब कर रहा है। कोई जरूरी नहीं है KOH लिखा हुआ है, बेस लिखा हुआ आ सकता है, बेरियम हाइड्रोक्साइड लिखा हुआ आ सकता है। ओके बात, तो इसका मतलब इसमें से CO2 तो KOH से जब आप पास करवाओगे तो CO2 एब्जॉर्ब हो जाएगा। ये लो, अब CO2 एब्जॉर्ब हो गया तो कौन आ गया? 0.05 मोल CO प्लस दूसरी रिएक्शन से भी 0.05 मोल CO, इसका मतलब 0.1 मोल CO बाहर आ जाएगा और इसका वेट किसके बराबर हो जाएगा? 2.8 ग्राम से। सर ये कहां से लेके आए 0.1 मोल से 2.8? Given mole mole equal to given mass divide by molar mass. Molar mass 28 को 0.1 से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा 2.8 ग्राम। ओके, तो इसका आंसर क्या बन गया? 2.8 ग्राम। बस ये रिएक्शन का खेल है पूरा, ये खेला जो है वो पूरी रिएक्शन का है। अब रिएक्शन आपको याद होनी चाहिए थी, रिएक्शन कहीं कहीं इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक की रिएक्शन जो है वो लिखेगा मोल के अंदर, और वही जो एनसीईआरटी में दे रखी है रिएक्शन एनसीईआरटी में दे रखी है। मेरी बात समझ में आ गई होगी आपको। ओके, चले आगे, नेक्स्ट देखिएगा। अब देखिएगा ये क्वेश्चन आया हुआ है 2015 में, इसका रिवर्ट क्वेश्चन बाउंस बैक मारा है 2022 के अंदर। ठीक है, देखते हैं। 20 gram of magnesium carbonate sample decomposes on heating to give carbon dioxide and 8 gram magnesium oxide. What will be the percentage purity of magnesium carbonate in the sample? 20 gram magnesium carbonate के सैंपल को गर्म करने पर ये अपघटित होकर मैग्नीशियम ऑक्साइड प्लस CO2 देता है, तो मैग्नीशियम कार्बोनेट की शुद्धता का प्रतिशत बताओ। क्वेश्चन ये पूछ रहा है। ठीक है, बता देंगे। क्वेश्चन टाइप फर्स्ट पे आ गया, परसेंटेज प्योरिटी बात की बात है। मैग्नीशियम ऑक्साइड कितना दिया है? 8 ग्राम। उल्टा क्वेश्चन चल रहा है जो मैंने सबसे पहला क्वेश्चन बताया था। इधर सोडियम बाइकार्बोनेट दे रखा था, सामने CO2 पूछा था, तो इस बार ये दे रखा है, ये पूछ रहा है, ये कैलकुलेट कर लो। अब आप बोलोगे सर दे रखा है ना मैग्नीशियम कार्बोनेट, वो मैग्नीशियम कार्बोनेट नहीं है भैया, वो सैंपल का मास है। मेरे को एक्चुअल में सैंपल में तो जो है ना वो इंप्योरिटी भी है, मेरे को एक्चुअल प्योर मास चाहिए किसका? मैग्नीशियम कार्बोनेट का। तो मैं ऐसा बोल दूं कि number of moles of magnesium carbonate divide by 1 equal to number of moles of magnesium oxide. तो ये किसके बराबर आ गया? Number of moles of magnesium carbonate it is equal to 8 divide by 40, it is equal to 1 by 5। Okay, mass कितना आ जाएगा?
of MgCO3 one by five multiply by 84 gram. Okay, percentage purity का फॉर्मूला देख लीजिएगा। परसेंटेज प्योरिटी का फॉर्मूला होता है mass of compound upon mass of sample multiply by 100, ये होता है। ओके, अगर ऐसा है तो 84 डिवाइड बाई 5, सैंपल का मास 20 मल्टीप्लाई बाई 100, 100 से 100 हो गया कैंसिल आउट, 84% इसका आंसर हो जाएगा। Third is the correct answer. तो क्वेश्चन तो अल्टीमेटली यहां तक वही चला ना जो स्टोकियोमेट्री में है। फॉर्मूला तो यही है ना परसेंटेज प्योरिटी का कि mass of the compound divide by mass of the sample multiply by क्या कर दिया जाए 100। ओके, चलिए अगला पार्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं इसका। 12 नंबर NEET 2022 का क्वेश्चन है। What mass of 95% pure, अब प्योर दे दिया है, will be required. मेरे को इतना समझ में आना चाहिए, ठीक है, कि मास पूछ रहा है तो सैंपल का मास पूछ रहा है, कंपाउंड का तो अपन खुद कैलकुलेट करते हैं हमेशा। What mass of 95% pure calcium carbonate will be required to neutralize 50 ml of 0.5 molar HCl solution according to following reaction? निम्नलिखित अभिक्रिया के अनुसार 0.5 मोलर HCl विलयन के 50 ml को उदासीन करने के लिए 95% शुद्ध कैल्शियम कार्बोनेट के कितने द्रव्यमान की आवश्यकता होगी? अभी आगे अगला इसका जो क्वेश्चन होगा वो कंसंट्रेशन टर्म से रिलेटेड है। अपन इस पूरे चैप्टर में मोल प्लस कंसंट्रेशन टर्म्स को डिस्कस कर रहे हैं। ओके, कंसंट्रेशन टर्म्स में मोलारिटी वर्ड आएगा कैपिटल एम, वहां से नंबर ऑफ मोल कैलकुलेट करने का एक फॉर्मूला बोल देता हूं। Number of mole it is equal to molarity into volume in litre होता है। ओके, ये भी आगे मैं फॉर्मूला भी बताने वाला हूं। नंबर ऑफ मोल जो होगा वो किसके इक्वल होगा, मोलारिटी इनटू वॉल्यूम जो है वो उसके इक्वल होना चाहिए, और वॉल्यूम किसमें होना चाहिए, लीटर में होना चाहिए। ओके, आइए ये जो क्वेश्चन है सेकंड टाइप पे दो रिएक्टेंट दे रखे हैं बट दोनों की इंफॉर्मेशन नहीं गिवन है। इससे जो है वो इस वाली क्वांटिटी से आपको ये पूछ रहा है, तो इसका मतलब number of moles of calcium carbonate it is equal to number of moles of HCl divide by 2 हो जाएगा। तो मैंने कहा कैल्शियम कार्बोनेट का कितना मोल हो गया, HCl का मोल 0.5 इंटू फिफ्टी एम एल है, लेकिन वॉल्यूम होना चाहिए था लीटर में, तो लीटर में कन्वर्ट किया तो ये आ गया, ये कैल्शियम कार्बोनेट का मोल आ गया। तो मैंने कहा मास कैलकुलेट कर लीजिएगा प्योर का, नंबर ऑफ मोल को अगर मास में कन्वर्ट करना है तो मोलर मास का मल्टीप्लाई करोगे, ये लीजिएगा मोलर मास का मल्टीप्लाई कर देते हैं, किससे मल्टीप्लाई करना है, 100 से, ये कैंसिल आउट हो जाएगा तीन जीरो से तीन जीरो, ठीक है, 1.25 ग्राम आ गया। 1.25 यहाँ पे ऑप्शन दे रखा है, गलती हो जाएगी। It is the mass of the pure calcium carbonate, ये सैंपल का मास पूछ रहा है, तो इसका मतलब ये प्योर है तो सैंपल का मास तो ज्यादा ही होगा ना, क्योंकि सैंपल 100% प्योर थोड़ी ना है। तो इसका मतलब ये बात होगी सैंपल का मास इससे थोड़ा ज्यादा आएगा, तो 1.25 से थोड़ा आगे बढ़ना है, 1.32 आंसर हो गया इसका। सॉल्व करें तो 95% purity it is equal to 1.25 upon sample का मास मल्टीप्लाई बाई 100, तो सैंपल का जो मास आएगा वो आएगा 1.25 मल्टीप्लाई बाई 100 डिवाइड बाई 95, ये हो जाएगा 100 डिवाइड बाई 95। ये मेरे को पता है 1 से थोड़ा सा ही ज्यादा है, तो 1.25 से थोड़ा ज्यादा आना चाहिए, तो आंसर क्या हो गया, first is the correct answer. Okay है, चले आगे। चलो, ये मोल से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन थे बेसिकली तीन टाइप के क्वेश्चन पे अपन ने बात की। सबसे पहले मोल होता क्या है, ठीक है, क्यों मैं अगले क्वेश्चन पे आ रहा हूं, अगला क्वेश्चन कंसंट्रेशन टर्म से रिलेटेड, सॉरी इंपेरिकल फॉर्मूले से रिलेटेड है, पहले इसको चर्चा कर लेते हैं, उसके बाद अपन बात करते हैं। एक कार्बनिक यौगिक में 75% भार द्वारा कार्बन एवं शेष प्रतिशत हाइड्रोजन की मात्रा है, इस यौगिक के मूलानुपाती सूत्र का सही विकल्प क्या होगा? An organic compound contains 78% by weight carbon and remaining percentage of hydrogen. The right option for the empirical formula of this compound is, ठीक है, इंपेरिकल फॉर्मूला क्या होता है? मॉलिक्यूलर फॉर्मूला जो होता है ये एग्जैक्ट नंबर ऑफ एटम्स को रिप्रेजेंट करता है। जैसे ये मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है, बेंजीन में 6 कार्बन के एटम होते हैं, 6 ही हाइड्रोजन के एटम होते हैं। It means molecular formula represent exact number of the atom in the compound, in the molecule. Empirical formula साहब, empirical formula represent simplest whole number ratio of the atom, simplest whole number ratio of the atom. इसमें से छोटा नंबर कौन सा है? दोनों सर बराबर है 6, तो एक किसी भी 6 से डिवाइड कर दो तो बन गया CH। तो CH is the empirical formula, और मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होगा? C6H6। Molecular formula क्या है? C6H6। Empirical formula क्या है? CH। Empirical formula है CH, molecular formula किसके बराबर है? C6H6 के बराबर है। ओके, बात कोई दिक्कत, कोई डाउट नहीं? आगे चले, आइए। मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हो गया C6H6, empirical formula हो गया CH हो गया। इंपेरिकल फॉर्मूला जो होता है वो simplest relative whole number ratio of atom को रिप्रेजेंट करता है। एग्जाम में कभी भी इंपेरिकल फॉर्मूला का क्वेश्चन आए, एक सेकंड के अंदर क्वेश्चन हो जाएगा, इससे ज्यादा आपको टाइम नहीं लगना है। कैसे सुनिएगा, जैसे वो आपसे बोलता है एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है, ठीक है, उसके अंदर बोला कि कार्बन जो है वो ऐसा बोल दिया कार्बन 80 परसेंटेज है तो हाइड्रोजन जो है वो 20 परसेंटेज है। या तो ऐसा ले लो या ऐसा ले लो, कार्बन जो है वो 90 परसेंटेज है और हाइड्रोजन 10 परसेंट है। बोला इसका इंपेरिकल फॉर्मूला क्या होगा, ऑप्शन दे दिया C H, C two H five, C three H four, C four H three, इस टाइप से दे दिया। कोई भी करना कुछ नहीं है, आपको सीधा ये देखना है ये मास के अकॉर्डिंग है ना, इसका मतलब कार्बन का मास हाइड्रोजन का कंपैरेटिव में नाइन टाइम्स होना चाहिए। कितने टाइम्स होना चाहिए? नाइन टाइम्स। बस यही तो चेक करना है। कार्बन का मास ट्वेल्व, हाइड्रोजन का मास वन, ट्वेल्व टाइम्स है, नाइन टाइम्स लाना नहीं होगा। ये ट्वेंटी फोर हो गया, ये फाइव हो गया, फाइव टाइम्स है, नहीं आएगा। ये थर्टी सिक्स हो गया, ये फोर है, नाइन टाइम्स हो गया, it is the correct answer. Hydrogen के कंपैरेटिव में कार्बन का मास नाइन टाइम्स आना चाहिए, ये देखो ये गिवन है, तो चार ऑप्शन में ये तो चेक करना है। C four S three, forty eight three, sixteen times है, नहीं बैठेगा भैया। ये चेक करने का तरीका है। आओ इस वाले क्वेश्चन में आपने सर कहा कि कार्बन 78 है तो इसका मतलब हाइड्रोजन 22 है। कार्बन थ्री टाइम्स होना चाहिए, कितने टाइम्स होना चाहिए? Three times. Twelve to six times नहीं बैठेगा, ठीक है। ट्वेल्व वन ट्वेल्व टाइम्स नहीं बैठेगा, ट्वेल्व थ्री और ट्वेल्व फोर। मैंने कहा यहां पे थ्री टाइम्स है और यहां पे कितने टाइम्स है? फोर टाइम्स है। ये फोर टाइम्स है और ये कितने टाइम्स है? थ्री टाइम्स है। तो मैं एक बार बोल दूं क्या कि अपने पास जो रहना चाहिए वो ये थ्री टाइम्स से तो ज्यादा है और फोर टाइम्स से थोड़ा कम है, बट ऑलमोस्ट फोर टाइम्स की तरफ है। तो इसका आंसर क्या होगा? सेकंड। अब एग्जैक्ट करने का तरीका 78 डिवाइड बाई 12, 22 डिवाइड बाई 1, ये 6 पॉइंट समथिंग आएगा, ये 22 आएगा, तो ये 1 होगा। 22 डिवाइड बाई 78 डिवाइड बाई 12 ये बनेगा, तो ये बनेगा 2 और ये बनेगा 13, 44 डिवाइड बाई 13 ये आएगा 3 टाइम्स, 39 पीछे बच जाएगा 5, 4 टाइम्स जाएगा नहीं, 3.4 होगा। अब इसको इंटीजर बनाना पड़ेगा, तो इंटीजर बनाने के लिए जो है वो अब आपको आगे सोल्व करना पड़ेगा। ये 3.4 आया, अब इसको इंटीजर बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे 3.4 है तो इसको 3 कंसीडर करूंगा ना, 4 तो कंसीडर नहीं कर सकता, इसलिए सी एस थ्री बना आंसर। क्या बना? सी एस थ्री। ओके है, ये इंपेरिकल फॉर्मूला चेक करने का एक तरीका रहेगा। 13 क्वेश्चन अपन ने डिस्कस किए, उनमें बेसिकली मेजर टॉपिक बता देता हूं। मेजर टॉपिक ये पूछे गए, फर्स्ट नंबर, मोल क्या होता है? तो मोल जो होता है वो एक नंबर है, किसके बराबर होता है ये नंबर? एवोगेड्रो नंबर के बराबर होता है। एवोगेड्रो नंबर क्या होता है? एवोगेड्रो नंबर 6.022 into ten to the power 23 quantity collect हो जाती है तो उसी को बोला जाता है एवोगेड्रो नंबर। मोल के चार फॉर्मूले, given particle divide by Na, given mass divide by molar mass, third number given volume divide by 22.4। Third number वाला फॉर्मूला ओनली फॉर गैस के लिए एप्लीकेबल है। कहां पे एप्लीकेबल है? एनटीपी पर एप्लीकेबल है। Okay, fourth number formula molarity into volume, volume किसमें होना चाहिए? लीटर में। बस ये अप्लाई करते जाओ। जिसका मोल ज्यादा होगा एटम का तो उसके नंबर ऑफ एटम ज्यादा, मोल ऑफ मॉलिक्यूल ज्यादा है तो उसके नंबर ऑफ मॉलिक्यूल ज्यादा। स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट, किसी भी बैलेंस केमिकल रिएक्शन में रिएक्टेंट और प्रोडक्ट का कोफिशिएंट जो होता है उसी को क्या बोला जाता है? स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट बोला जाता है। स्टोकियोमेट्रिक कोफिशिएंट मोल को रिप्रेजेंट करेगा या वॉल्यूम को रिप्रेजेंट करेगा। Second number point, limiting reagent, जिसके लिए mole divide by stoichiometric coefficient minimum हो उसे लिमिटिंग रिएजेंट बोला जाएगा और लिमिटिंग रिएजेंट की हेल्प से ही अदर कंपोजिशन कैलकुलेट किया जाएगा। ओके, यहां तक की बात। Which of the following dependent on temperature, निम्न में से कौन सा ताप पर निर्भर है? ठीक है, सॉल्यूशन होमोजीनियस मिक्सचर होता है, दो कंपोनेंट होते हैं सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट। एक वर्ड आता है concentration. Concentration is the relative amount of solute with respect to solvent और solution. Concentration is the relative amount of solute with respect to solvent oblique solution. सारे केस में सॉल्यूशन आएगा, बस एक ही केस में सॉल्वेंट आएगा, वो कौन सा केस है? मोलैलिटी। एक तो ये बात समझ में आनी चाहिए। कंसंट्रेशन क्या होती है? Amount of solute divide by amount of solvent और सॉल्यूशन। सारे केस में सॉल्यूशन आएगा, एक ही केस में आएगा सॉल्वेंट, वो कौन सा केस है? मोलैलिटी का। पहला पॉइंट ये ध्यान रखना है। कौन कौन सी कंसंट्रेशन टर्म्स होती है? एक होता है परसेंटेज। परसेंटेज होता है solute upon solution multiply by 100। तीन परसेंटेज हो सकते हैं, डब्ल्यू बाई डब्ल्यू, तो यहां पे डब्ल्यू लेना, यहां पे डब्ल्यू, मींस सॉल्यूट का मास डिवाइड बाई सॉल्यूशन का mass multiply by 100, volume divide by volume, volume of solute upon volume of solution. एक होता है W by V. W by V होता है उस समय अपन बोलते हैं वेट ऑफ सॉल्यूट या mass of solute in 100 ml of the solution. ये तीन वर्ड हुए, ठीक है। इन तीन वर्ड में सुनिएगा बात को, एक पॉइंट बोलता हूं, अगर आपको ऐसा लिखा हुआ हो 20% डब्ल्यू बाई डब्ल्यू है, Aqueous NaOH। इसका क्या मतलब हुआ? अपन परसेंटेज डिफाइन करते हैं 100 पे, 100 ग्राम सॉल्यूशन में कितना सॉल्यूट है, तो जैसे ही मैंने बोला अगर 100 ग्राम में सॉल्यूशन कंसीडर करता हूं तो इसका मतलब 20 ग्राम सॉल्यूट होना चाहिए। सॉल्यूट कौन होता है? जो नाम लिखा हुआ होता है NaOH। अगर 20 ग्राम अगर सॉल्यूट है तो 80 ग्राम कौन होगा? सॉल्वेंट। सॉल्वेंट कौन है? एक्वस लिखा हुआ है, इसका मतलब वाटर। ये आपको ओपन करके लिखना आना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है, ये ओपन करके लिखना आना चाहिए। अगर 100 ग्राम का सॉल्यूशन है तो 20 ग्राम NaOH होगा और 80 ग्राम कौन होगा? वाटर। अब इससे खूब सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे अगर आपको ये लिखना आता है बेसिकली। सेकंड नंबर पॉइंट ये समझ में आ गया, 120% W by W aqueous NaOH को कैसे लिखूंगा? अगर 100 ग्राम का सॉल्यूशन है तो 20 ग्राम इसमें NaOH है और 80 ग्राम कौन है? वाटर है, एज ए सॉल्वेंट है। ओके, अब सुनो बात को, ये दो पॉइंट हुए। कंसंट्रेशन टर्म्स में अगला पार्ट जो आ रहा है सेकंड पॉइंट का, सेकंड नंबर पॉइंट, वो होता है पीपीएम, पार्ट पर मिलियन। मिलियन लिखते इस समय इधर सॉल्यूट लिखा जाएगा, अपॉन में क्या लिखा जाएगा? सॉल्यूशन लिखा जाएगा, multiply by ten raise to the power six लिखा जाएगा। थर्ड नंबर होता है मोल फ्रैक्शन, ठीक है, जिसका mole fraction self mole divide by total mole, जिसका भी मोल फ्रैक्शन। अगर सॉल्यूट का मोल फ्रैक्शन कैलकुलेट करना है तो सॉल्यूट का mole divide by total mole. Okay, fourth number molality, इसका फॉर्मूला होता है number of moles of solute upon mass of solvent in kilogram. इसका मतलब इसकी डेफिनेशन ये बनेगी, number of moles of solute in 1 kilogram of the solvent. 1 kilogram solvent में सॉल्यूट का मोल कितना है उसी को बोला जाता है मोलेलिटी। अगर मैं ऐसा बोलता हूं किसी की मोलेलिटी 10 एम है तो इसका मतलब ये होना चाहिए 1 kilogram solvent contains 10 moles of solute. इसका क्या मतलब होना चाहिए, 1 kilogram of the solvent contains 10 moles of the solute. Okay है, मेरी बात आपको समझ में आई? ठीक है, ये लिखना आना चाहिए आपको बेसिकली। ओके, लास्ट इसी के अंदर कंसंट्रेशन टर्म से पांचवें नंबर की molarity, capital M, number of moles of solute, number of moles of solute in 1 litre of the solution, ये लीजिए। तभी तो मैं बोल रहा था नंबर ऑफ मोल्स का फॉर्मूला जो होता है वो m इंटू we होता है, v किसमें होना चाहिए, लीटर में। ये टर्म्स आ गई सारी।
ओके, अब सुनिएगा, अपन को पता है वॉल्यूम जो होता है वो किसके ऊपर डिपेंड करता है, टेम्परेचर पे। टेम्परेचर बढ़ाते हो तो वॉल्यूम बढ़ता है, वॉल्यूम बढ़ेगा तो इसका मतलब जिस भी कंसंट्रेशन टर्म्स में वॉल्यूम अगर इन्वॉल्व हुआ है तो वो कंसंट्रेशन टर्म्स टेम्परेचर पर डिपेंड करना चाहिए। जिस भी कंसंट्रेशन टर्म्स में वॉल्यूम इंट्रोड्यूस हुआ है वो कंसंट्रेशन टर्म किसके ऊपर डिपेंड करेगा, टेम्परेचर पे। आइए मोलारिटी, ये लो भैया मोलारिटी में वॉल्यूम आ गया है, इसका मतलब डिपेंड करेगा। First is the correct answer. Mole fraction में मोल है सर, मोल इस पे डिपेंड नहीं करेगा टेम्परेचर पे। सॉल्यूट जो होता है वो या तो क्या होगा, सॉलिड होगा या फिर क्या होगा, लिक्विड होगा, डिपेंड नहीं करेगा मोल फ्रैक्शन। वेट परसेंटेज में डब्ल्यू बाई डब्ल्यू है, मोलैलिटी में ऊपर भी मोल है अपॉन में भी मोल है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मींस वेट है। तो किसके ऊपर डिपेंड किया, टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड कौन करता है, मोलारिटी टेम्परेचर डिपेंडेंट है। मेरी बात आपको समझ में आ गई होगी। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन पे आने से जस्ट पहले मैं आपको दो तीन रिलेशन भी बता देता हूं जो आपको याद रखने होते हैं। Molarity it is equal to thousand of the x upon one minus x into molecular weight of solvent. X is the mole fraction of solute. एक ये फॉर्मूला याद रखें। एक मोलारिटी बराबर होता है ten percentage W by W into density upon molecular weight of solute, या फिर ten percentage W by V upon क्या, molecular weight of solute. Third number formula, small m बराबर thousand of the capital M upon thousand of the D minus M into molecular weight of solute. अगर आप फॉर्मूला याद रखो तो फिर एग्जैक्टली फॉर्मूला याद होना चाहिए। याद है तो मैं तो कह रहा हूं Best है, काम बहुत आसान हो जाएगा एग्जाम में। याद नहीं है तो इसका मतलब क्या क्वेश्चन नहीं होगा, हो जाएगा, स्टेप लिखने पड़ेंगे आपको, ठीक है। इसलिए कहता हूं ये फॉर्मूले याद रखें। ये एज ए शॉर्ट नोट्स, ये chapter as a one shot की तरह कंप्लीट है, ठीक है। इसके अलावा आपको कुछ ध्यान नहीं रखना है, मैंने कंसंट्रेशन टर्म्स के सारे पॉइंट बता दिए, बस यही रिलेशन ध्यान रखना है। क्वेश्चन बोला NEET 2022 का आया हुआ, if one mole solution in one molal solution that contains 0.5 mole of a solute there is, एक मोलल विलयन जिसमें किसी विलय के 0.5। अब सुनिएगा, अगर मोलैलिटी दे रखी है तो सॉल्वेंट होना चाहिए न कि सॉल्यूशन, और सॉल्वेंट का होना चाहिए मास, तो ये गया ये गया। मोलैलिटी का फॉर्मूला क्या, small m equal to moles upon weight of solvent, किसमें होना चाहिए, किलोग्राम में। ये तो गई डेफिनेशन, अभी मैंने लिखा था पीछे। वन मोलल है, 0.5 मोल है, वेट ऑफ सॉल्वेंट किसमें आएगा, किलोग्राम में, तो W of solvent kilogram में 0.5 किलोग्राम बोलो तो 500 ग्राम, ये लो कहां गया, first is the correct answer. Okay है, नेक्स्ट Question number 16, 6.02 into 10 raised to the power 20 molecules of urea are present in 100 ml of its solution. The concentration of the solution. Urea के 100 ml विलयन में इसके इतने अणु उपस्थित है, तो विलयन की सांद्रता, यूनिट देखिएगा मोलैरिटी दे रखी है, इसका मतलब मोलैरिटी कैलकुलेट करनी है। फॉर्मूला क्या, number of moles upon volume in litre. Number of moles का फॉर्मूला क्या, given particle divide by Na, ये लो Na का फॉर्मूला आ गया, अपॉन वॉल्यूम किसमें दे रखा है, 100 ml में, 1000 से डिवाइड कर दीजिएगा ml में आ जाएगा। ये कितना दे रखा था, 10 is the power 20, तो ये आ गया 10 की power minus three into ten, it is the point zero one M. Fourth is the correct answer, point zero one M. Okay, आगे बात करें क्वेश्चन नंबर 17, अच्छा क्वेश्चन है कंसंट्रेशन टर्म से रिलेटेड। क्या बोला इसने, क्वेश्चन को देखिएगा। How many grams of concentrated nitric acid, ये बोला कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड का कितना ग्राम होना चाहिए, solution should be used to prepare 250 ml of 2 molar HNO3, the concentrated acid is 70% of HNO3। 2 molar HNO3 का 250 ml बनाने में कितने ग्राम सांद्रित नाइट्रिक अम्ल का घोल प्रयोग में लाएंगे? सांद्रता कितनी है, 70%। एक काम कीजिएगा, मोलारिटी दे रखी है तो नंबर ऑफ मोल्स कैलकुलेट कर लेता हूं, अपॉन वॉल्यूम 250 मल्टीप्लाई बाई 1000, तो n बराबर आएगा one by four mole, sorry one by two mole आ जाएगा। ठीक है, इसका मोल आ गया वन बाई टू मोल आ गया। चलो, अगर ये वन बाई टू मोल आया तो इसका मतलब इसका वेट जो हो गया एच एन ओ थ्री का वो one by two into sixty three, it is equal to thirty one point five gram, ये आ जाएगा। कितना आ जाएगा, 31.5। ऑप्शन दे नहीं रखा है, सुनिएगा, ये thirty five point, thirty one point five gram जो वेट आया ना वो किसका आया है, एच एन ओ थ्री का, जबकि ये पूछ किसका रहा है, कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड का, मींस सॉल्यूशन का पूछ रहा है। सॉल्यूशन का वेट परसेंटेज दे रखा है 70, it is equal to mass of the solute upon weight of the solution multiply by 100। अगर यहां से आप कैलकुलेट करोगे तो ये आएगा 45 gram of the HNO3। Third is the correct answer. Okay, next बात करते हैं। NEET 2019 का है। मैंने क्या बोला, फॉर्मूला याद होगा तो Best है, एक बार फॉर्मूला अप्लाई कर लेते हैं। 2m जलीय NaOH का घनत्व दे रखा है, विलयन की मोललता बताओ। The density of 2 capital M aqueous solution of NaOH is 1.28 gram per centimetre cube, the molality of the solution. बस सीधा सा फॉर्मूला अगर याद है, 1000 इंटू एम ये लो अपॉन 1000 इंटू डी, upon M minus molar mass of solute, ये लो, ये आ गया 2000 अपॉन 1280, ये हो गया माइनस एट्टी, ये आ गया 2000 अपॉन में 1200, ये हो गया पांच बटा तीन, one point six seven. Third is the correct answer. कितना आसान हो जाता है अगर आपको फॉर्मूला याद है तब तो, नहीं याद है तो कोई बात नहीं, अगर याद नहीं है तो अपन है ही इसलिए। मोलारिटी दे रखी है टू एम, इसका क्या मतलब होता है? Number of moles of solute upon volume of solution in litre. आप एक काम कीजिएगा, volume of the solution one litre consider कर लीजिएगा। ये जैसे वन लीटर होगा तो number of moles of solute कितना हो जाएगा? दो। मोलैलिटी का फॉर्मूला देख लीजिएगा, number of moles of solute upon W of the solvent in kilogram. मैंने कहा देखिएगा सॉल्यूट का मोल तो आ गया, अगर वॉल्यूम वन लीटर है तो डेंसिटी से अपन जो है वो मास अपॉन वॉल्यूम अगर कैलकुलेट करें तो मास ऑफ सॉल्यूशन जो आएगा वो आ जाएगा ट्वेल्व एट्टी ग्राम। मैंने कहा NaOH अगर सॉल्यूट है तो दो मोल सॉल्यूट का वेट 80 ग्राम हो गया, तो मास ऑफ सॉल्वेंट जो आएगा वो कितना आ जाएगा? 1280 माइनस सॉल्यूट का मास माइनस कर दीजिएगा, 1200 ग्राम आ जाएगा। ये लो, तो दो मोल आ गया अपॉन 1200 को इसमें मैंने लिख दिया 1.2 आएगा वापस five by three, five by three बोले तो 1.67। तरीका ये भी है, ठीक है, गलत नहीं है, बट अगर फॉर्मूला याद हो तो देखो सीधे आपने फॉर्मूले में वैल्यू पुट किया, सिंगल स्टेप में आंसर आ जाएगा। कितना स्टेप में आंसर आने वाला है? सिंगल स्टेप में। ओके, चलिए तीन ही तो फॉर्मूले बोले। अच्छा क्वेश्चन है, कंसंट्रेशन टर्म्स को कनेक्टेड किया है केमिकल रिएक्शन के साथ। What is the mass of the precipitate formed when 50 ml of 16.9 solution of AgNO3 is mixed with 50 ml of 5.8% of NaCl solution? जब 50 ml 16.9% AgNO3 के विलयन को 50 ml 5.8% NaCl के विलयन के साथ मिश्रित किया जाता है तो बनने वाले अवक्षेप का भार क्या होगा? मोलर मास दे रखा है। ऑप्शन देख लीजिएगा पहले, डबल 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 ऑप्शन चल रहा है, रफली कैलकुलेशन अलाउ है। क्यों बोल रहा हूं अभी आपको समझ में आ जाएगा। AgNO3 की अगर NaCl के साथ रिएक्शन करवाता हूं तो nitrate are water soluble but AgCl का व्हाइट कलर का प्रेसिपिटेट बनेगा। मेरे को इसका मास कैलकुलेट करना है। AgNO3 का मोलर मास इसके अकॉर्डिंग नहीं, अपन अपने अकॉर्डिंग देखें तो सिल्वर का 108 होता है, नाइट्रोजन का 14 होता है, ऑक्सीजन का 16 होता है, 170 होता है। अब 16.9 दे दिया, ये अगर 17% देता तो कैलकुलेशन कितनी आसान हो जाती। इस 17% ही मान लेता हूं ना, क्या फर्क पड़ता है।
अगर 17 परसेंटेज माना तो इसका मतलब अगर 100 ml solution लूँगा, अब आपके दिमाग में सर परसेंटेज तो दे ही नहीं रखा, मैं कैसे मानू कि W by W है या फिर V by we है, W by we. मैंने कहा भैया वॉल्यूम दे रखा है, मेरे को मोल चाहिए, इसका मतलब मास कैलकुलेट करना पड़ेगा, तो इसका मतलब W by we होगा। 100 ml में 17 ग्राम है, 17 ग्राम है, तो 50 ml में इसका आधा हो जाएगा, इसका मतलब 17 डिवाइड बाई 2 ग्राम हो गया। ये लो, सिमिलर वे में 5.85 डिवाइड बाई 2 ग्राम हो गया। मोल कैलकुलेट कर लेता हूं 170 से डिवाइड करके 1 बाई 20 मोल, 58.5 से कैलकुलेट करके 1 बाई 20 मोल, दोनों के मोल बराबर है, दोनों लिमिटिंग रिएजेंट हो गए। लास्ट में ये भी खत्म, ये भी खत्म, इसके 1 मोल से इसका 1 बाई 20 मोल बनेगा, इसका मोलर मास 143.5 है, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 7 ग्राम आएगा। ये लीजिए, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट कितना ग्राम आएगा, 7 ग्राम आएगा। Second is the correct answer. आया समझ में? अब ये आप अगर 17 की जगह 6.9 लेते हो, 6, 16.9 लोगे, डिवाइड बाई 2 करोगे, फिर 170 से डिवाइड करोगे, मजा नहीं आएगा। ऑप्शन दूर दे रखे, अगर ऑप्शन दूर दे रखे आराम से कर सकते हो। ओके, ये एग्जाम का मतलब क्राइटेरिया होता है, आपको पैटर्न समझना होता है, ऑप्शन दूर दे रखे। चलिए next, the density of the solution in 2.15 gram per ml solution is, then mass of 2.5 ml solution in correct significant figure. एक विलयन का घनत्व 2.15 ग्राम पर ml दे रखा है, तब 2.5 ml विलयन का मान सा, सही सार्थक अंक में, सही सार्थक अंकों में ये पूछा है। ठीक है, density it is equal to mass upon volume. क्या पूछ रहा है, मास पूछा है क्या, डेंसिटी इनटू वॉल्यूम। अब सुनिएगा बात, सिग्निफिकेंट डिजिट से रिलेटेड जब कैलकुलेशन किया जाता है तो दो ही ऑपरेशन होते हैं, प्लस माइनस या फिर मल्टीप्लाई और डिवीजन, है ना। प्लस माइनस करते हैं तो फाइनल आंसर रिपोर्ट करना होता है, डेसिमल प्लेस के बाद में मिनिमम सिग्निफिकेंट डिजिट कितने थे उसमें रिपोर्ट करना है। और जब आप मल्टीप्लाई या डिवाइड करते हो उस कंडीशन में ये चेक किया जाता है पहले जो है वो total number of minimum significant digit कितने थे। तो मिनिमम सिग्निफिकेंट दो वर्ड याद रखे, प्लस माइनस के लिए ये बोलेंगे after decimal place minimum significant digit पहले कितने थे उसी के अकॉर्डिंग आंसर रिपोर्ट करना है। मल्टीप्लाई डिवाइड हो उस समय ये चेक करना है, स्टार्टिंग में मिनिमम सिग्निफिकेंट डिजिट कितने थे उसके अकॉर्डिंग आंसर रिपोर्ट करना है। डेंसिटी बोलो भैया, दो सिग्निफ-, तीन सिग्निफिकेंट डिजिट थे, इसमें कितने हैं? दो। फाइनल आंसर दो सिग्निफिकेंट डिजिट में लाना है। दो सिग्निफिकेंट डिजिट यहाँ पे तीन है, यहाँ पे चार है, अगर यहाँ पे भी चार मानोगे अगर, या फिर इनफाइनाइट है, तो दो सिग्निफिकेंट डिजिट तो यहीं पे है ना, तो आंसर क्या हो गया? फोर। कैलकुलेट नहीं करना है, दो सिग्निफिकेंट डिजिट में आंसर आएगा, fourth is the correct answer. कोई डाउट नहीं? तो इस चैप्टर में, इस टॉपिक में फिजिकल केमिस्ट्री के जो सात पार्ट है उसमें से जो फर्स्ट पार्ट में अपन ने डिस्कशन किया है, उस फर्स्ट, फर्स्ट पार्ट में जो है वो अपन ने डिस्कस किया मोल बेसिकली क्या था। मोल के ऊपर क्वेश्चन आया है, मिनिमम मोल के फॉर्मूले के ऊपर क्वेश्चन आया है, ये पूछा है मिनिमम एटम या मैक्सिमम एटम क्या होगा, मैक्सिमम नंबर ऑफ मॉलिक्यूल, तो अल्टीमेटली मोल का फॉर्मूला यूज हुआ वहां तक। उसके बाद अपन से ये पूछा इसने कि केमिकल रिएक्शन चार पांच क्वेश्चन, परसेंटेज प्योरिटी के दो क्वेश्चन आए, उनके कंसेप्ट बता दिए, कंसंट्रेशन टर्म्स का बिल्कुल बेसिक आइडिया बता दिया, कौन कौन सी कंसंट्रेशन टर्म्स है, कौन कौन से इंटर कन्वर्जन आपको याद रखने होते, नहीं याद रखोगे तो तरीका मैंने बता दिया। ओके, फर्स्ट GURUNEETi कंप्लीट की मैंने फिजिकल केमिस्ट्री की आउट ऑफ सेवन में से, ठीक है। नेक्स्ट GURUNEETi में नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलेंगे। ओके।